तो आगे बढ़ते हुए आज अपन करेंगे अवतल लेंस के लिए यू भी तथा एफ में संबंध। इसके पहले अपन ने उत्तल लेंस के लिए किया है, वो भी काफ़ी इम्पोर्टेंट है और ये दोनों इम्पोर्टेंट हैं, क्योंकि एग्ज़ाम में अवतल या उत्तल दोनों में से किसी एक के लिए यू भी एफ में पूछा जा सकता है संबंध ज्ञात करना। और अगर आपकी किस्मत अच्छी हुई तो क्वेश्चन ये आ सकता है, लेंस सूत्र व्युत्पन्न कीजिए, और ये कॉमन क्वेश्चन रहेगा दोनों के लिए। अगर क्वेश्चन ये आता है कि लेंस सूत्र व्युत्पन्न कीजिए तो आप उत्तल या अवतल दोनों में से कोई भी कर सकते हैं, जो आप पे बहुत अच्छे से बनता है। तो मैं तो यही कहूँगा कि आप दोनों को बहुत अच्छे से सीख लीजिए। तो उत्तल के लिए जैसा आपने बहुत अच्छे से सीखा और आपके कमेंट देखकर मुझे पता चलता है कि आप अच्छी पढ़ाई कर रहे हैं, इसी तरीके से अब हम अवतल के लिए भी सीखेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले हम एक अवतल लेंस बना लेते हैं और इसमें आपको मैंने बताया था कि सबसे पहले आपको क्या करना है, लेंस कोई भी बनाइए, चाहे आप उत्तल लेंस बनाइए चाहे आप अवतल लेंस बनाइए, ये बीच वाली लाइन आपको डैश डैश करके खींचनी है, ठीक है। तो ये मैं खींच लेता हूँ। अब इसमें आपको बीचों बीच बिल्कुल बिंदु ओ नाम देना है, क्योंकि ये ऑप्टिकल सेंटर कहलाता है, यानी प्रकाशिक केंद्र, ठीक है। और लेंस को हम एल से दर्शा देते हैं, यहाँ पे ये हमने एल बना दिया। अब बिंदु ओ से होकर आड़ी लाइन खींचते हैं और इसमें हम क्या करते हैं, इसे हम मुख्य अक्ष बोलते हैं। तो चलिए एक आड़ी लाइन इस तरीके से खींच लेते हैं, इसे चाहे कितनी भी आप लंबी बना सकते हैं। तो ये देखिए, ये हो जाती है मुख्य अक्ष। तो इसमें यहाँ पे इसके फोकस पॉइंट होंगे, ये कर्वेचर है तो इस हिसाब से इसका फोकस हम यहाँ पे एक मान लेते हैं एफ वन, और इस तरफ एक फोकस बराबर दूरी पर, जितना यहाँ उतना ही यहाँ, तो लगभग बिल्कुल बराबर दूरी पर, आप चाहें तो स्केल से नाप सकते हैं। तो यहाँ पे होगा एफ टू, ये देखिए अंदाज से। तो अब अपन यहाँ पे लिख सकते हैं कि चित्रानुसार एक अवतल लेंस प्रदर्शित है जिसका प्रकाशिक केंद्र ओ तथा फोकस एफ वन एफ टू है। तो यहाँ पे लिख लेते हैं। तो इस तरीके से आपको लिखना है। और यही जो लैंग्वेज थी वो उत्तल दर्पण में भी लिखी थी, बस यहाँ पे अवतल लिखा है, वहाँ पे उत्तल लिखा था, ठीक है। तो ये हमने लिख लिया। अब इसकी मुख्य अक्ष पर हम वस्तु रखते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे हम रख लेते हैं एक अच्छी सी वस्तु, ये देखिए, और वस्तु की लंबाई एकदम बड़ी नहीं कर देनी, नहीं तो आप ऐसे कर दो एकदम लेंस से बड़ी नहीं होनी चाहिए, लेंस से छोटी ही होनी चाहिए या लेंस के बराबर। तो यहाँ पे हम एक वस्तु रखते हैं, वस्तु का नाम दे देते हैं ए बी। ये वस्तु हमने रखी है। मुख्य अक्ष पर एक वस्तु निश्चित आकार की लेते हैं, निश्चित आकार को बोलते हैं परिमित आकार। तो निश्चित आकार की यहाँ पे एक वस्तु लेते हैं और देखते हैं कि इसका प्रतिबिंब कहाँ पे बनेगा। सबसे पहले बी से एक प्रकाश किरण चलेगी जो ऑप्टिकल सेंटर से गुजरेगी और ओ से जाने वाली किरण सीधे अपने मार्ग में निकल जाती है, तो ये निकल जाएगी। तो बी से जाने वाली किरण तो चली गई, इसका तो कोई मतलब नहीं हुआ। अब यहाँ से ए से जाने वाली प्रकाश किरण ले लेते हैं। तो एक जाती है मुख्य अक्ष के समांतर, एक जाती है ऑप्टिकल सेंटर से, ठीक है। तो पहले अपन बना लेते हैं मुख्य अक्ष के समांतर वाली, यहाँ से, ये देखिए यहाँ से। तो ये जो प्रकाश किरण है ये मुख्य अक्ष के समांतर है और रूल क्या कहता है, मुख्य अक्ष के समांतर आने वाली किरण फोकस से होकर जाएगी। तो बहुत सारे बच्चे क्या सोच रहे होंगे कि फोकस से होकर जाएगी यानी यहाँ से जाएगी, लेकिन जरा ध्यान से, ये लेंस कौन सा है, अवतल लेंस, और ये किरणों को एक जगह इकट्ठा नहीं करता, बल्कि ये क्या करता है, प्रकाश किरणें जो मुख्य अक्ष के समांतर आती हैं इन्हें ऊपर डाइवर्ट कर देता है ये इस तरीके से। तो आपको ध्यान रखना है कि ये इस तरीके से आ ही नहीं सकती, क्योंकि ये उत्तल लेंस थोड़ी ना है, ये कौन सा है, अवतल लेंस है। तो अवतल लेंस क्या करता है, इस तरीके से ऊपर ले जाएगा किरण को, लेकिन किरण भी उसी हिसाब से ऊपर जाएगी कि लगता है जैसे फोकस से आती हुई प्रतीत हो रही है, जैसे यहाँ पे देखिए। तो हम पहले ही स्केल रख लेंगे फोकस पॉइंट एफ वन पर, क्योंकि इससे तो ऊपर जाएगी तो इससे तो मैच करेंगी नहीं, तो इसी से करना करवाना पड़ेगा। तो यहाँ पे देखिए एफ वन पर अपन और इस पॉइंट पर ये वाला पॉइंट और एफ वन को मिला के रखेंगे स्केल से पहले से ही, और फिर यहाँ पे पेन रख के ऐसे आगे बढ़ा देंगे तो किरण इस तरीके से निकल जाएगी। तो मुख्य अक्ष के समांतर, ये कैसी अक्ष है, मुख्य अक्ष, तो मुख्य अक्ष के समांतर आने वाली किरण फोकस से होकर जाती है। अब आप कहोगे फोकस से होकर कैसे चली गई, ये तो यहाँ से मुड़ गई है, ना यहाँ टकराई ना यहाँ, तो आंसर ये फोकस से होकर ही गई है। अगर आप स्केल रखोगे और इस लाइन को पीछे की ओर बढ़ाओगे तो ये फोकस से आती हुई प्रतीत होती है। तो इस लाइन को यदि हम पीछे की ओर बढ़ा दें, ये देखिए इस तरीके से, तो ये फोकस पर ही जाएगी। तो पहली किरण तो इस तरीके से निकल जाती है, दूसरी किरण ए बिंदु से ही जाएगी, लेकिन वो जाएगी ऑप्टिकल सेंटर से।
तो पहली किरण जाती है मुख्य अक्ष के समांतर, दूसरी जाती है ऑप्टिकल सेंटर से। तो ये देखिए, ये प्रकाशिक केंद्र से होकर जाएगी तो ये सीधे अपने मार्ग में ही निकल जाएगी। ये देखिए, ये सीधे अपने मार्ग में इस तरीके से निकल जाती है। तो अब आप कहोगे कि इमेज तो बनी नहीं, एक किरण ऐसे चली गई, एक किरण ऐसे चली गई। तो आंसर है, अगर हम अपनी आँख को यहाँ पे रख दें और आँख से देखें तो आँख का काम क्या है, इसको पीछे की ओर बढ़ाना। तो इस किरण को यदि पीछे की ओर बढ़ा देते हैं अपन, स्केल से ही बढ़ा देते हैं, ये यहाँ पे थोड़ा अच्छे से समझना। ये देखिए, हम स्केल से इस जो किरण मुड़ी थी ना फोकस से आती हुई प्रतीत होती है उसी को, जैसे कि हम लोग बात कर रहे थे, तो इसको पीछे की ओर जब बढ़ा देते हैं तो ये फोकस पे कटेगी। ये देखिए फोकस पे कटेगी। तो अब यहाँ पे हमें क्रॉस पॉइंट मिला है, ये वाली किरण ऑप्टिकल सेंटर वाली और ये वाली किरण का क्रॉस पॉइंट यहाँ पे मिला है। तो इसको और आधार को, मुख्य अक्ष को, इस पॉइंट को मुख्य अक्ष से मिला देंगे। तो ये देखिए, हम इस पॉइंट को मुख्य अक्ष से मिला देते हैं। तो ए का जो यहाँ पे प्रतिबिंब बनेगा वो ए डैश और बी का यहाँ पे बनेगा बी डैश। तो प्रतिबिंब कैसा प्राप्त हुआ है, सीधा। और सीधा प्रतिबिंब तब भी बन, जब भी बने तब वो आभासी कहलाएगा। वस्तु से छोटा है, आभासी है, मतलब ये वास्तविक प्रतिबिंब नहीं है, ये आभासी प्रतिबिंब है, क्योंकि वास्तविक तो हमेशा उल्टा बनता है, जैसे कि उत्तल में बना था। तो उत्तल दर्पण, उत्तल लेंस में जो प्रतिबिंब बना था वो कैसा था, वो था वास्तविक, क्योंकि वो उल्टा बना था। लेकिन ये कैसा बना है, सीधा, इसलिए ये आभासी होगा, और आभासी है तो इसे पर्दे पर नहीं ले सकते। ठीक है, तो ये थोड़ा सा ध्यान रखना है। तो हमने इस तरीके से चित्र बना लिया। तो अब हम यहाँ पे लिखेंगे कि लेंस प्रदर्शित है, इसका केंद्र ओ और फोकस F1 F2 है। इसके मुख्य अक्ष पर एक वस्तु ए बी रखी है परिमित आकार की, जिसका प्रतिबिंब ए डैश बी डैश पर प्राप्त होता है, चित्र में जैसे दिखा गया है। तो लिख लेते हैं, इसके मुख्य अक्ष पर परिमित आकार की एक वस्तु ए बी रखी है, जिसका प्रतिबिंब चित्रानुसार ए डैश बी डैश पर बनता है। इस तरीके से हम लिख लेते हैं। तो अब इसमें हमें यू भी एफ में संबंध निकालना है, तो यू भी एफ कहाँ होगा? देखिए, प्रकाशिक केंद्र से वस्तु तक की दूरी यू कहलाती है और प्रतिबिंब तक की दूरी भी कहलाती है, क्योंकि यहाँ पे यदि हम देखें तो हमने उत्तल वाला जब उत्तल लेंस के लिए जब यू भी एफ में संबंध निकाला था तब भी यही चर्चा की थी कि वस्तु अंग्रेजी वर्णमाला में पहले यू आता है फिर भी आता है, यू भी ऐसी तरीके से पढ़ते हैं ना, यू भी। अब उसी तरीके से पहले वस्तु आएगी फिर प्रतिबिंब बनेगा ना, अगर वस्तु नहीं होगी तो प्रतिबिंब कैसे बन जाएगा। इसलिए हम ट्रिक बना लेंगे कि वस्तु की दूरी यू है तभी प्रतिबिंब की दूरी भी है।
ठीक है, ये थोड़ा अपन याद रखेंगे। और फोकस दूरी तो एफ ही होती है, तो यहाँ पे फोकस दूरी क्या रहेगी, एफ ही रहेगी। तो ये थोड़ा अपन को अच्छे से पता होना चाहिए। अब यहाँ पे ध्यान दीजिए, आ, इनके माइनस प्लस के बारे में कई बच्चों को पता नहीं होता, तो ये ध्यान दीजिए। अगर प्रकाश केंद्र इस डायरेक्शन में, जो प्रकाश की जो किरण है वो इस दिशा में चल रही है ऐसे आगे की ओर, और हम प्रकाशिक केंद्र से ही दूरी नाप नापेंगे हमेशा, और हम दूरी नापने यदि इस तरफ जाएंगे तो वो ऋणात्मक मानी जाएगी, क्योंकि प्रकाश इस तरफ है। तो प्रकाशिक केंद्र से अगर हम दूरी इस तरफ नापेंगे तो माइनस होगी और इस तरफ नापेंगे तो प्लस होगी, क्योंकि हमारा जो प्रकाश की जो किरण है वो इस डायरेक्शन में है। तो ये थोड़ा ध्यान रखिए। तो चलिए अब हम इसमें त्रिभुज लेके U V F, U V और एफ में संबंध निकाल लेते हैं तीनों में। तो त्रिभुज कहाँ कहाँ बन रहे हैं तो आइए थोड़ा देख लेते हैं। देखिए हमें दो त्रिभुज लेने पड़ेंगे इसमें, तो टोटल तो हमें चार लेने पड़ेंगे, लेकिन पहले तो दो ही त्रिभुज लेंगे। पहला देखिए ये बड़ा त्रिभुज, ये आप देख पा रहे होंगे, ये वाला त्रिभुज जो मैं हाईलाइट कर रहा हूँ, ये देख लीजिए ए बी ओ, और इसी के साथ में एक और बना है A dash B dash O. ये दोनों समरूप हैं, इनके रूप समान हैं, भले ही आकार में ये छोटे बड़े हैं। एक बड़ा त्रिभुज ए बी ओ और दूसरा A dash B dash O. अब आप सोच रहे होंगे कि ये इनके रूप क्यों समान हैं, ये समरूप कैसे कह सकते हैं अपन। तो देखिए इनमें दो समानताएं हैं और किन्हीं भी दो आकृतियों में दो समानताएं हैं तो वो समरूप है। ये देखिए दो त्रिभुजों की खासकर बात करें तो ये 90 यहाँ पे बना है तो 90 यहाँ भी बना है, और दोनों का कॉमन कोण ये है, दोनों में ये कोण ओ है, इसलिए दोनों का 90 90 का कोण एक सा है और ये कोण दोनों में है, इसलिए दोनों त्रिभुज कैसे हो जाएंगे, समरूप। तो अब अपन क्या करेंगे, समरूप त्रिभुज पुकारेंगे कैसे, ए बी ओ और A dash B dash O, ये दो त्रिभुज हमारे पास हैं और दोनों में दोनों त्रिभुज कैसे हैं, समरूप हैं, हमने देख लिया है क्योंकि 90 90 यहाँ पे है और कोण भी बना है। तो दोनों त्रिभुज जब समरूप हैं तो इनकी भुजाएं कैसी होंगी, अनुपातिक। ये आधार अनुपातिकता प्रमेय जो हम लोगों ने -10th मैथ्स में पढ़ा है, तो यहाँ पे अपन क्या करेंगे, आधार अनुपातिकता प्रमेय लगाएंगे। तो भुजाओं के बटे में, यानी इनकी भुजाओं को बटे में लिख सकते हैं। तो यहाँ पे लिखेंगे समरूप त्रिभुज ए बी ओ तथा त्रिभुज A dash B dash O में।
यानी ए बी ओ और A dash B dash O में लंब के बटे लंब यानी ए बी के बटे ए डैश बी डैश लिखेंगे। ठीक है, तो हमने लिखा लंब ए बी के बटे ए डैश बी डैश बराबर। अब यहाँ पे आधार देखिए, बड़े त्रिभुज का आधार क्या है, यहाँ से लेके पूरा यहाँ ओ तक, और छोटे त्रिभुज का ये जो छोटा त्रिभुज बना है इसका आधार क्या है, बी डैश ओ यहाँ से लेके यहाँ तक, तो बी ओ बटे बी डैश ओ यहाँ पे लिख लेते हैं, बी ओ बटे बी डैश ओ, और इसे हम समीकरण एक बना देते हैं। इसी प्रकार यहाँ पे एक और समरूप दो समरूप त्रिभुजों का जोड़ा है और वो आपको ध्यान से यहाँ पे देखना है। तो कहाँ पे बना है जोड़ा, थोड़ा सा हाईलाइट कर लेंगे। ये देखिए, ये वाला त्रिभुज एक, यहाँ पे एक पॉइंट देना चाहिए था ताकि हम उसका नाम पुकार सकें। यहाँ पे मान लेते हैं डी, तो डी ओ एफ वन, ये देखिए डी ओ एफ वन, इसको हाईलाइट करना ज़रूरी है, कुछ बच्चे समझने में अभी असमर्थ हैं, अभी उनको समझ में नहीं आ रहा होगा। देखिए यहाँ पे ये डी ओ एफ वन, अब दिखा होगा त्रिभुज आपको, है ना, त्रिभुज दिखा, डी एफ वन ओ या डी ओ एफ वन, और दूसरा यही A dash B dash F one, ये दोनों त्रिभुज भी समरूप हैं क्योंकि ये 90 है, ये 90, दोनों का एक ही कोण है। ठीक है, ये छोटा सा त्रिभुज है और ये इसी के साथ ये बड़ा त्रिभुज है, दो त्रिभुज आपको दिख गए ना। तो ये आपको लिखना पड़ेगा समरूप त्रिभुज डी ओ एफ वन और A dash B dash F one. तो पुनः चित्र से, और यहाँ पे हम दोनों त्रिभुज लिखेंगे, समरूप त्रिभुज डी ओ एफ वन तथा दूसरा त्रिभुज है त्रिभुज A dash B dash F one में, अब इसमें लंब के बटे लंब करेंगे, यानी डी ओ के बटे हुआ ए डैश बी डैश, तो यहाँ पे हम लिखेंगे डी ओ बटे ए डैश बी डैश, और आधार के बटे आधार करेंगे। तो इस बड़े त्रिभुज का आधार क्या है, ये यहाँ से लेके यहाँ तक ओ एफ वन है ना, तो यहाँ पे इसका आधार बनेगा ओ एफ वन बटे, और छोटे त्रिभुज का आधार क्या है, ये छोटा त्रिभुज है ये वाला नन्हा सा त्रिभुज, इसका आधार है बी डैश एफ वन, तो इसको हम यहाँ पे लिख सकते हैं बी डैश एफ वन। अब यहाँ पे समीकरण एक को देखिए, यहाँ पे बटे ए बी बटे ए डैश बी डैश है, लेकिन यहाँ पे डी ओ बटे ए डैश बी डैश है। तो अगर डी ओ की जगह पर ए बी आ जाए तो ये दोनों एक से हो जाएंगे, बिल्कुल समान है ना, क्योंकि ए डैश बी डैश बटे में यहाँ पे भी है, ए डैश बी डैश बटे में यहाँ पे भी है। तो ए बी को डी ओ लिख सकते हैं क्या, तो चित्र देख लीजिए एक बार, बिल्कुल लिख सकते हैं। ए बी को डी ओ लिख सकते हैं या डी ओ को ए बी लिख सकते हैं। क्यों? क्योंकि ये मुख्य अक्ष है और ये मुख्य अक्ष के समांतर आई थी ए डी किरण, प्रकाश किरण है ये ए डी जो कि मुख्य अक्ष के समांतर आई थी, तो समांतर किरणों में जितना यहाँ गैप होगा उतना ही यहाँ गैप होगा, यानी डी ओ ए बी के बराबर होगी। तो हम लिख सकते हैं कि चूंकि ए डी समांतर है बी ओ के, ए डी किसके समांतर है, मुख्य अक्ष बी ओ के, तो हम लिखेंगे यहाँ पे पहले तो हम डी ओ को ए बी रिप्लेस कर देते हैं। डी ओ को हम डी ओ नहीं लिखेंगे, हम क्या लिखेंगे, ए बी बटे ए डैश बी डैश। ऐसा क्यों किया है, ताकि ये वाला और ये समीकरण एक ये बिल्कुल सेम है ना, ये देखिए, तो ये बराबर बराबर हो जाए, बराबर ओ एफ वन, ये ज्यों कहते हैं, इसको टच भी नहीं करना है, O F one B dash F one. अब यहाँ पे एक चीज़ ध्यान रखिए कि हमने डी ओ को ए बी तो लिख दिया, लेकिन क्यों, तो इसका रीजन देखिए क्या है कि चूंकि ए डी समांतर है बी ओ के, ए डी समांतर किसके है, बी ओ के, तो हम यहाँ पे लिखेंगे कि चूंकि ए डी जो है वो समांतर है बी ओ के, इसलिए जो डी ओ है वो ए बी के बराबर हो जाएगा। तो यहाँ पे हमने लिख दिया, इसको अपन समीकरण दो बना सकते हैं। अब देखिए समीकरण एक व दो से ये दोनों आपस में बिल्कुल बराबर हैं, देख लीजिए ये जैसा दिखाई दे रहा है बिल्कुल वैसा ये है, तो ये दोनों आपस में कैसे हो जाएंगे बराबर, यानी बी ओ। तो लिखेंगे समीकरण एक व दो से, पहले तो समीकरण एक व दो से, तो ये इसके बराबर हो जाएगा, यानी बी ओ बटे B dash O, B O बटे बी डैश ओ बराबर क्या होगा, ओ एफ वन बटे बी डैश एफ वन। ये देखिए इस तरीके से हमने लिख लिया। अब इसमें देखिए जहाँ जहाँ ओ है उसको बिल्कुल भी टच भी नहीं करना है, जहाँ जहाँ ओ है, क्योंकि ये सही दूरियां हैं, ओ से ही तो हम नापते हैं दूरियां ऑप्टिकल सेंटर से, लेकिन ये थोड़ा गड़बड़ है क्योंकि इसमें ओ नहीं आया है, तो बी डैश एफ वन को संशोधित करना पड़ेगा। तो चलिए हम लिख लेते हैं इसको, बी ओ को हम नहीं छुएंगे जाएंगे यहाँ पे ज्यों का त्यों, और बी डैश ओ भी हम नहीं छुएंगे, ये भी ज्यों का त्यों, और ओ एफ वन हम थोड़ा सा इसको भी ज्यों का त्यों लिखेंगे क्योंकि इन सभी में क्या है, ओ है, लेकिन बी डैश एफ वन जो है इसको थोड़ा देख लेते हैं। ये यहाँ पे देखिए बी डैश एफ वन, तो ये दूरी, ये दूरी हमें चाहिए है, लेकिन इसको हम ओ के फॉर्म में लिखेंगे। तो कैसे लिखेंगे, ओ से नाप लेते हैं, बी डैश एफ वन चाहिए हमें, तो पूरी की पूरी ओ एफ वन में से अगर हम ओ बी डैश घटा दें, पूरी ओ एफ वन में से अगर ये ओ बी वन घटा दें तो इतनी बचेगी। तो कैसे देखिए, हमें इतनी दूरी चाहिए, कितनी, इतनी, तो इसका आखिरी बैरियर ये है और शुरुआती बैरियर ये है, तो ओ से आखिरी बैरियर क्या है, ओ एफ वन, तो क्या है, ओ एफ वन, तो आखिरी barrier O F one minus शुरुआती बैरियर ओ बी डैश, तो ओ से ही नाप लेते हैं शुरुआती बैरियर को भी ओ बी डैश, ये घटा देंगे तो इतने हिस्सा में से अगर इतना हिस्सा कट हो जाएगा तो यही तो बचेगा ना, तो इसको इसकी जगह पर हम ये लिख सकते हैं, इन दोनों में ओ है तो उसे ही तो दूरी नापते हैं।
तो हम लिख सकते हैं O F one minus O B dash. तो यहाँ पे हम लिखेंगे, आ, ये देखिए O F one minus O B dash. तो सब जगह अब ओ है तो हम चिन्ह परिपाटी सहित मान रख सकते हैं। जब सब जगह ओ आ जाए ना तभी आपको चिन्ह परिपाटी सहित मान रखना है। यहाँ पे देखिए तीन जगह ओ था, चौथी जगह नहीं था तो हमने नहीं लिखा था क्योंकि इसका मान रखना है। तो अब हम हेडिंग डालेंगे चिन्ह परिपाटी सहित मान रखने पर। तो चलिए शुरुआत कर लेते हैं बी ओ। तो यहाँ पे देख लेते हैं बी ओ कहाँ है। तो देखिए ये बी से लेके ओ तक वस्तु तक की दूरी है जो कि हम यू रखेंगे, लेकिन इस तरफ नापेंगे तो माइनस में, क्योंकि प्रकाश किरण ऐसे चल रही है और हम यहाँ से ऐसे नाप रहे हैं। भले ही ये बी ओ हम बोल रहे हैं लेकिन ये ओ से ही नापते हैं, बी से कभी नहीं नापेंगे। कब कहाँ से नापेंगे? ओ से। तो ओ बी तो इस तरफ जा रहे हैं ना, तो माइनस यू होगा, माइनस यू बटे बी डैश ओ। इसको चेक कर लेते हैं। ये देखिए बी डैश ओ है, भले ही बी डैश ओ है लेकिन हम हमेशा कहाँ से नापेंगे? ओ से, तो ओ बी डैश होगा। और ओ बी डैश जो है वो भी है क्योंकि प्रतिबिंब की दूरी है, लेकिन हम कैसे लेंगे? माइनस में, क्योंकि डायरेक्शन इसकी ओ से रहेगी हमेशा, तो माइनस भी हो जाएगा। यहाँ पे हम लिखेंगे माइनस भी बराबर ओ एफ वन। तो एक बार फिर से देख लेते हैं ओ एफ वन कहाँ ये है, फोकस दूरी माइनस एफ रहेगी, ये भी इसी डायरेक्शन में है, तो ये रहेगी माइनस एफ। फिर ओ एफ वन फिर माइनस एफ, और ओ बी डैश या बी डैश ओ एक ही बात है, ये रहेगी माइनस भी। और मैं आपको दिखा भी देता हूँ ओ बी डैश कहाँ है। ओ बी डैश ये भी रहेगी प्रतिबिंब के लिए, तो ये रहेगी माइनस भी, लेकिन माइनस पहले से लगा था तो ये हो जाएगी माइनस ये, और ओ बी डैश का भी माइनस भी है तो वो प्लस बना देगा भी, ठीक है। तो अब अपन को तिर्यक गुणा करना है, माइनस यू का इन दोनों में करेंगे तो सबसे पहले माइनस यू का माइनस एफ में करेंगे तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, और यू का गुणा एफ में होगा तो होगा यू एफ। फिर माइनस यू का प्लस भी में करेंगे तो प्लस माइनस का पहले तो माइनस होगा, फिर यू का करेंगे भी में तो होगा यू भी, और यहाँ पे बराबर का साइन है तो बराबर, फिर माइनस माइनस का होगा प्लस, और भी का एफ में करेंगे तो हो जाएगा वी एफ। पूरे समीकरण में यू भी एफ से भाग दे देंगे, यहाँ भी यू भी एफ, यहाँ भी यू भी एफ, और यहाँ भी यू भी एफ से भाग दे देंगे। तो यहाँ से यू से you cancel हो जाएगा, एफ से एफ कैंसिल हो जाएगा, तो बचेगा एक बटे भी। तो यहाँ पे हमने लिख लिया माइनस, यहाँ पे यू से you cancel हो जाएगा, भी से भी, तो यहाँ पे बचेगा माइनस एक बटे एफ, तो ये भी लिख लिया बराबर, यहाँ भी से भी कैंसिल, एफ से एफ, तो यहाँ प्लस एक बटे यू, तो ये भी लिख लिया।
अब माइनस का एक बटे एफ इस तरफ ले आएंगे क्योंकि हमें जो लेंस सूत्र होता है वो एक बटे एफ के बराबर लिखना है। ये भी लेंस सूत्र है लेकिन इसको थोड़ा सा और जमा के लिखेंगे तो माइनस इस तरफ आ जाएगा और ये प्लस का उस तरफ, तो ये तो पहले ज्यों का त्यों एक बटे वी, इसको उठा के बराबर किस तरफ ले आएंगे तो ये अभी प्लस का है, बराबर किस तरफ आएगा तो माइनस का आ जाएगा एक बटे यू बराबर, ये माइनस का एक बटे एफ उठा के इस तरफ ले जाएंगे तो प्लस का हो जाएगा, है ना। तो ये लेंस सूत्र हो जाएगा एक बटे एफ बराबर एक बटे we minus, इसको ऐसे भी तो लिख सकते हैं, ये पहले लिख दिया बराबर ये बाद में लिख दिया एक बटे we minus एक बटे यू, तो ये आपका लेंस सूत्र हो जाएगा अवतल अवतल लेंस के लिए, ठीक है। तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं कि यही अवतल लेंस के लिए लेंस सूत्र है। तो अब आप चाहो तो इसे एक बार अच्छे से नोट कर लो, वीडियो को बीच में रोक रोक कर के खुद की कॉपी में लिख लो और एक बार प्रैक्टिस भी कर लो अच्छी। तो सबसे पहले ये चित्र बनाना है, यू भी अब आपको अच्छे से लिखना है, समझाने में थोड़ा हाईलाइटेड है आपको समझाने के लिए, तो आप इससे समझ सकते हैं कि त्रिभुज कहाँ कहाँ थे। ये देखिए, ये यहाँ तक, इसके बाद आप यहाँ पे ये भी कर सकते हैं। तो बाकी के वीडियोस अगर आप देखना चाहते हैं तो एक बार डिस्क्रिप्शन ज़रूर चेक कर लेना, और अगर आपको ये अच्छा लगा है तो एक बार लाइक कर देना, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।